Tamilnadu के विरुधुनगर में 12 फरवरी को एक पटाखा फैक्ट्री में भीषण आग लग गई। आग की चपेट में आकर मरने वालों का आंकड़ा बढ़ते बढ़ते 11 तक पहुंच चुका है। कई जख्मी लोगों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। Fire Brigade की छह से ज्यादा गाड़ियां मौके पर हैं और आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। क्योंकि पटाखा फैक्ट्री ही है, इसलिए घटनास्थल पर बार-बार धमाके हो रहे हैं। इस वजह से आग बुझाने में और भी मुश्किलें आ रही हैं। घटना पर दुख जताते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, Tamilnadu के विरुधुनगर की पटाखा फैक्ट्री में आग की घटना काफी दुखी करने वाली है। दुख की घड़ी में पीड़ित परिवारों के साथ मेरी संवेदनाएं हैं। आशा करता हूं कि जख्मी लोग जल्द स्वस्थ हो जाएंगे। प्रभावित लोगों की सहायता के लिए प्रशासन मौके पर जुटा हुआ है। PM Modi ने मृतकों के परिवार को दो-दो लाख रुपए देने की आर्थिक मदद देने का फैसला भी किया है। जिन लोगों की जान गई है उनके परिवार को दो-दो लाख रुपए की आर्थिक मदद PMNRF की तरफ से मंजूर की गई है। गंभीर घायलों को पचास-पचास हजार रुपए दिए जाएंगे। वहीं कांग्रेस नेता rahul Gandhi ने भी ट्वीट किया, Tamilnadu के विरुधुनगर में पटाखा फैक्ट्री में आग के पीड़ितों के साथ मेरी संवेदनाएं। ये सोचकर भी दिल दहल जाता है कि अभी भी लोग अंदर फंसे हुए हैं। मैं राज्य सरकार से तत्काल बचाव, सहायता और राहत प्रदान करने की अपील करता हूं। इस पूरी घटना में सबसे ज्यादा डराने वाली बात यह है कि मृतकों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। पहले चार लोगों के हताहत होने की खबर आई, फिर ये संख्या बढ़कर छह हुई और अब दस से ग्यारह तक पहुंच गई है। आप देखते रहिए The Lallantop.